इस संसार में सबसे बड़ा पाप क्या है कोई कहेगा असत्य कोई कहेगा जल तो कोई कहेगा लालज संसार में सबसे बड़ा पाप है नारी का असम्मान नारी का मान भंकर क्योंकि ये अपराद किवल नारी के शरीर को ही नहीं है उसके मन और उसके आत्मा पर भी प्रहार करती है फिर प्रश्टे ये उठते हैं कि जिसके भी अपराद किया है उसे दंड किया दिया जाए फिर कोई कहता है शारिविक पीरा कोई कहता है मृत्यु दंड कि तो इस अपराद का धन निशत करने से पूल, यह जानना महतों पूरन नहीं है कि अपराद ही है कौन, अब आप कहेंगे कि सरल सी बात है, वही पुरुश, जिसने स्तरी का मान बन कि, किन्तों क्या ये पूर्ण तरसत्य है क्या स्वयम के अपमान के लिए स्वयम के सम्मान को खोने के लिए कभी-कभी नारी स्वयम उत्तरदाई नहीं हो सब्सक्राइब सोच के देखें सम्मान खोने से बचने के लिए पहले सम्मान की सीमा पर दृष्टी रखना आवश्यक है रावन सीता कारण इसलिए कर पाया तोगि सीता ने भूली पंके कारण रावन का उस सीमा को लांगना सरल कर दूए तिन्तु अशुक वाटिका में उसी सीता को रावन स्पर्श तक नहीं कर पाया तो उसने रावन और उसके मद्धे में तिनकी की एक छोटी सी दीवार बना दी थे जीवन में ना कहना सीखे यदि कोई आपके सम्मान की सीमा को पार करने का प्रयास करें तो उसे वही रोकना सीखे आपके उपर उठे पहले हाथ को पहले कटाक्ष को वही रोक देना सीखे और किसी पुरुष में साहस नहीं कि वह पुना आपका अपमान करने का प्रयास भी कर सके क्योंकि नारी जननी अराध्या तो स्वयम को निर्मल मांकर आप अपराधी ना बनादे राधे राधे